Hello student, myself Puneet Pandey, your faculty of science and technology. आज का हमारा टॉपिक है Project Loon. तो देखते हैं Project Loon. ये जो Project Loon में लून शब्द है ये बेसिकली बैलून शब्द से मिलकर बना है। बैलून शब्द का ही जो हिस्सा है that is the, उसी को काट लिया और उसको कर दिया Project Loon, यानी इसमें कहीं ना कहीं किसी बैलून या गुब्बारे की जरूरत पड़ती होगी। तो देखते हैं जो हमारा Project Loon है ये क्या कि क्या है और किस तरह से ये काम करता है। तो बेसिकली Project Loon जो है ये Google का इनिशिएटिव है, ठीक है। Google जो कंपनी है जिस, जो जिसका सर्च इंजन आप लोग प्रयोग करते हैं उसका इनिशिएटिव है। और इसको अगर एक लाइन में समझने या दो शब्दों में समझने की कोशिश करें तो इसका अर्थ होता है ये क्या, किस लिए बनाया गया है प्रोजेक्ट। ये प्रोजेक्ट बनाया गया है Internet फॉर remote areas. तो ये किसके लिए बना है? इसके लिए जो, जो की वर्ड है आपका वो है internet for remote areas. Remote areas मतलब ऐसे दूर दराज के क्षेत्र जहां पर mobile टावर ना हो या टोपोग्राफी या स्थलाकृति, स्थल की आकृति ऐसी हो कि वहां पर टावर का इंस्टॉलेशन करना क्या है, संभव ना हो, या फिर वो जगह कैसी हो कि वहां पर पानी वगैरह, समुद्र, समुद्री सतह हो, कोई आइलैंड हो यानी कि द्वीप हो जो कि मेन लैंड जो मुख्य भूमि है उससे काफी दूर हो, जहां तक सिग्नल भेजने में, ट्रांसफर करने में क्या है, सिग्नल की स्ट्रेंथ कम हो जाए या सिग्नल ऑल टुगेदर प्राप्त ही ना हो। तो ऐसे एरियाज को कनेक्ट करने के लिए, ऐसे एरियाज में जो पॉपुलेशन रह रही है, जो लोग रह रहे हैं, उनको आपस में कनेक्ट करने के लिए या Internet के द्वारा कनेक्ट करने के लिए हम लोग जो Google ने Project Loon को बनाया है। तो Project Loon बेसिकली कैसे काम करता है वो समझते हैं। आपके सामने डायग्राम बना हुआ है और इस तरह से हम समझते हैं कि यहाँ पर यह हमारा mobile सर्विस ऑपरेटर है, मान लेते हैं बीएसएनएल, ये हमें Internet प्रोवाइड कराता है, ठीक है। जो मेन प्रोवाइडर है उस कंट्री का, जो कि Internet, आप Internet के सिग्नल किसको देता है, सब्सक्राइबर को देता है, ठीक है, अपने उपभोक्ता को Internet के सिग्नल देता है और उसके बदले में उससे चार्ज लेता है, ठीक है, डाटा शुल्क जिसको कहते हैं। तो जैसे कि ये बीएसएनएल का हमारा जो बेस स्टेशन है जो कि सिग्नल को भेजता है। अब इस स्टेशन के साथ दिक्कत है क्या, ये ऐसे एरिया में जहां पर इसके जो सब्सक्राइबर हैं, जो उपभोक्ता हैं, वो उन जिन एरिया में रहते हैं उनकी उसकी टोपोग्राफी बड़ी होस्टाइल है, बड़ी गड़बड़ है। अब जैसे मान लेते हैं दो घर हैं, होम नंबर वन और होम नंबर टू, ठीक है, दो घर हैं। और दोनों घरों में सिग्नल भेजने के लिए अगर हमारा सब सर्विस प्रोवाइडर इन दोनों घरों में रहने वाले सब्सक्राइबर को Internet से जोड़ना चाहे तो उसे देखते हैं क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले थोड़ी थोड़ी दूरी पर इसे क्या करना पड़ेगा, अपने टेलीफोन टावर्स, जो mobile टावर्स हैं वो लगाना पड़ेंगे। और ये mobile टावर क्या करेंगे, सिग्नल हमारे जो सब, सब सर्विस प्रोवाइडर है बीएसएनएल से सिग्नल एक टावर में जाएगा, इस टावर से दूसरे टावर में, दूसरे टावर से तीसरे टावर में, तीसरे से चौथे में, और अल्टीमेटली उपभोक्ता के घर तक पहुंचेगा। तो जाहिर सी बात है टावर्स की संख्या क्या है, बहुत ज्यादा टावर की संख्या हो गई है। दूसरा हम देख रहे हैं हिली एरियाज में टावर्स लगाने पड़ रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि इकोनॉमिकली ये फिजिबल नहीं होता कि छोटा सा गांव है, सौ लोग रहते हैं वहां पे, उनके लिए इतने सारे टावर्स लगाए जाएं, तो जाहिर सी बात है इकोनॉमिकली फिजिबल नहीं होगा। तो बीएसएनएल ऐसी जगहों पर सिग्नल की स्ट्रेंथ नहीं देगा। दूसरा हम देखते हैं आइलैंड के लिए, आइलैंड चूंकि मेनलैंड से काफी ज्यादा दूर है, बीच में क्या है, समुद्र है, तो जाहिर सी बात है यहां से अगर सिग्नल हम भेजते हैं टावर्स के जरिए तो सिग्नल आइलैंड तक पहुंचते पहुंचते क्या हो जाएंगे, काफी वीक हो जाएंगे, कमजोर हो जाएंगे। और दूसरी चीज है, हम समुद्र के बीच में टेलीफोन का टावर लगा नहीं सकते, समुद्र गहरा होता है। तो Project Loon के तहत जो Google ने सोचा है वो क्या सोचा है कि क्यों ना हम जो mobile टावर्स हैं इनको जमीन से उठाकर आसमान में ले चलें और सिग्नल को आसमान से, स्काई से हम नीचे की तरफ जो है वो बीम करें। ठीक है, तो इससे जो हमें टावर जो स्थलाकृति है, जो हमारी स्थल की आकृति खराब है, उससे हमारा बचाव हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कैसे काम होगा। तो ये सारे टावर्स को हम थोड़ी देर के लिए हटा लेते हैं। अब हमारा Project Loon स्टार्ट हो रहा है यहां से। ठीक है, तो ये सारे टावर्स हम हटा ले रहे हैं। अब देखिए होता क्या है, ये माउंट एवरेस्ट है, ठीक है, माउंट एवरेस्ट जो कि जिसके बारे में आप जानते हैं विश्व की सबसे ऊंची चोटी है, और इसकी ऊंचाई होगी आपकी उनतीस हजार उनतीस फीट लगभग लंबा है, ऊंचाई है इसकी। ठीक है, जो हमारे हवाई जहाज उड़ते हैं, हमें पता है हवाई जहाज जो प्लेन्स होते हैं वो बेसिकली किसमें उड़ते हैं, stratosphere में उड़ते हैं, और ये लगभग सारे के सारे प्लेन जो हैं तीस हजार फीट की ऊंचाई पर उड़ते हैं। ठीक है, तो हमारा माउंट एवरेस्ट है उनतीस हजार फीट ऊंचा, और जबकि प्लेन्स जो है उड़ते हैं तीस हजार फीट पर, जो कि ऊंचाई हो जाती है सिक्स माइल, छह मील की ऊंचाई पर बेसिकली हमारा प्लेन उड़ता है। Project Loon के तहत क्या किया गया कि कुछ ऐसे बैलून्स बनाए गए हैं हवा में उड़ने वाले गुब्बारे, जिनके नीचे जो है Internet सिग्नल्स को रिसीव और बीम करने वाले एंटीनाज लगे हुए हैं। ये क्या करते हैं, बैलून है, ये किस में उड़ते हैं, stratosphere में उड़ते हैं। ध्यान दीजिए, टर्म का नाम क्या है, stratosphere.
स्फीयर, समताप मंडल जिसे कहते हैं। समताप मंडल में ये बैलून उड़ते हैं और इनकी ऊंचाई होती है आठ किलोमीटर से लेकर 25 किलोमीटर का। जो रेंज, जिसे रेंज में ये उड़ते हैं उस ऊंचाई वो है आठ किलोमीटर से लेकर 25 किलोमीटर की ऊंचाई पर उड़ते हैं, जमीन से इतनी ऊंचाई पर। ठीक है, stratosphere हमने शायद पढ़ा है, अगर आपने ज्योग्राफी पढ़ी होगी तो आपको पता होगा समताप मंडल एक ऐसी जगह है जहां पर जो मौसम होता है, मौसम वहां का शांत होता है, मतलब वहां पे बादल गरजना या तूफान आना ऐसी घटनाएं नहीं होती। तो बेसिकली बैलून के लिए कैसा क्लाइमेट होता है कि बैलून जो है काफी स्थिर तरह के वातावरण में रहते हैं, उनके नष्ट होने की संभावना कम होती है। तो इतनी ऊंचाई पे हमारा बैलून उड़ रहा, ध्यान दें एक बैलून नहीं उड़ेगा। तो इसमें Project Loon के तहत हम कई सारे बैलून को stratosphere में अलग-अलग जगहों पर रखेंगे। ठीक है, ये अलग-अलग जगहों पर उड़ रहे हैं। अब होगा क्या, बीएसएनएल से जो हमारा जो सर्विस प्रोवाइडर है, जो कि Internet के सिग्नल हमें दे रहा है, तो वो सिग्नल जो है किसके पास पहुंचेगा, बैलून नंबर वन के पास पहुंचेगा। बैलून नंबर वन ये Internet सिग्नल को भेज देगा बैलून नंबर टू पर, और बैलून नंबर टू इस Internet सिग्नल को कहां भेजेगा, सीधे हमारा जो घर था पहला घर होम नंबर वन वहां पहुंचा देगा। तो यहां से हमने देखा कि सिग्नल को सीधे हमने आसमान में भेजा और आसमान में उपस्थित जो बैलून है, Google का बैलून है जिस Project Loon के तहत आता है, वो इस सिग्नल को दूसरे बैलून में ट्रांसफर करेगा और दूसरे या तीसरे बैलून से ये सिग्नल कहाँ पहुंच जाएगा, हमारे सीधे जो है नीचे का सब्सक्राइबर है। इसके लिए सब्सक्राइबर के पास क्या होना चाहिए, इसके लिए सब्सक्राइबर के पास एक एल टी ई इनेबल्ड फोन होना चाहिए। ये Internet की टेक्नोलॉजी होती है, सामान्य किस्म के फोन होते हैं, लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन इस टेक्नोलॉजी का नाम होता है। ठीक है, तो ये सिंपल तरह के सामान्य तरह का फोन जो है सब्सक्राइबर के पास है और सर्विस प्रोवाइडर से सिग्नल जो है सीधे कहां पहुंच गया, सब्सक्राइबर के पास। इसी तरह आइलैंड के लिए अगर हम देखें, टावर से सिग्नल गया कहां, बलून नंबर वन में, बलून वन नंबर वन से सिग्नल कहां पहुंच गया, बैलून नंबर थ्री में, और बैलून नंबर थ्री से सिग्नल पहुंचा बैलून नंबर फोर में, और बैलून नंबर फोर से सिग्नल कहां पहुंच गया, आइलैंड पे पहुंच गया, अंडमान निकोबार में सिग्नल पहुंच गया। ठीक है, तो यहां से हमें फायदा ये हो रहा है कि हमने किसी भी तरह का टेलीफोन जो हमारा mobile टावर है वो जमीन पर स्थापित करने की आवश्यकता नहीं पड़ी। ठीक है, दूसरी खास बात क्या है कि जब इस, इसकी आवश्यकता नहीं पड़ी तो जो कॉस्टिंग है वो क्या हो गई, कम हो गई। और तीसरी खास बात है कि सीमलेस कनेक्टिविटी मिली, मतलब ऐसी जगहों पर रहने वाले लोग जो जिनको कभी Internet मिलता ही नहीं या बहुत महंगी दरों पर मिलता। महंगी दरों पर कैसे मिलता, जैसे कि हम अंडमान वाला केस देखें, सर्विस प्रोवाइडर जो है अंडमान तक एक क्या भेज दे, ऑप्टिकल फाइबर की केबल डाले, और केबल अगर डालता है तो जाहिर सी बात है केबल डालने की कॉस्टिंग क्या होगी, काफी बढ़ जाएगी। ऑप्टिकल फाइबर का इतना बड़ा नेटवर्क डालेंगे तो जाहिर सी बात है क्या है, उसकी कॉस्टिंग बढ़ जाएगी। और जब हम सिग्नल इतनी आसानी से अगर हम भेजेंगे इन, इन घरों में, तो ऐसी स्थिति में Internet का डाटा चार्ज क्या होगा, इन सब्सक्राइबर के लिए वो डाटा चार्ज कम हो जाएगा। तो दो फायदे हुए। पहला, remote areas में बसे हुए जो लोग हैं उनको Internet से कनेक्टिविटी मिल गई, ध्यान दे, उन्हें पैसे देने पड़ेंगे लेकिन उनको कम से कम सिग्नल मिलेगा, सस्ती दरों पे इनको Internet मिलेगा, तो इनको ये Internet से कनेक्ट हो गए। दूसरा, सर्विस प्रोवाइडर के लिए क्या फायदा हुआ, सर्विस प्रोवाइडर को, को जो mobile टावर्स हैं वो हवा में उड़ते हुए mobile टावर्स मिल गए, ठीक है। इससे फायदा क्या हो कि हवा में उड़ते हुए mobile टावर्स मिले तो उसको जो है जमीन पर टावर्स लगाने की जरूरत ना, नहीं पड़ी। अब सोचते हैं कि जैसे मान लीजिए सुनामी आ गई या कोई किसी भी तरह का डिजास्टर हो गया, तो अगर डिजास्टर होता, मान लीजिए यहाँ पे टावर होता और लैंडस्लाइड होती, तो जाहिर सी बात है हिली एरिया है, वहां पर टावर क्या है, सिग्नल्स का टावर का क्या है, टावर नष्ट हो गया, तो जाहिर सी बात है उस पूरे का वो पूरा का पूरा एरिया क्या हो जाएगा, ब्लैकआउट हो जाएगा। लेकिन जब भी आपके टेलीफोन टावर्स हवा में उड़ रहे हो, किस रूप में, in the form of balloons, तो ऐसी कंडीशन में जो है डिजास्टर के समय जो है आपका सिग्नल लॉस नहीं होगा। तो बेसिकली डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए भी Project Loon एक अच्छी चीज है, ठीक है। तो Project Loon में क्या खास बात है, Project Loon की खास बात है कि इससे remote areas में जो हमारे सब्सक्राइबर रहते हैं उनको हम Internet से जोड़ सकते हैं, और चूंकि इसकी कॉस्टिंग जो है वो कम पड़ती है, इसलिए क्या होगा, ओवरऑल डाटा चार्जेस जो है कम पड़ेगा। इससे Google को क्या फायदा है, Google को फायदा यह है कि चूंकि वो अपनी सेवाएं किसको दे रहा है, सर्विस प्रोवाइडर को दे रहा है, तो जाहिर सी बात है सर्विस प्रोवाइडर से वो कुछ ना कुछ फीस या शुल्क चार्ज करेगा, जो जिसकी वजह से उसका रेवेन्यू बढ़ेगा। दूसरे फायदा क्या है कि अगर Google का सर्च इंजन सब्सक्राइबर यूज करते हैं तो उसको अपरोक्ष रूप से भी रेवेन्यू मिलता है, ठीक है। तो दोनों तरीके से Google का फायदा, सब्सक्राइबर का फायदा है कि उसको जो है बढ़िया क्वालिटी का टेलीफोन सिग्नल मिल रहे हैं, सॉरी Internet सिग्नल मिल रहे हैं, और हमारे जो सर्विस प्रोवाइडर का फायदा है कि उसके, उसकी जो किटी है, उसका जो, जो एरिया ऑफ ऑपरेशन है वो क्या होगा, अचानक ही बढ़ जाएगा। अब एक सवाल है कि सर ऐसा है कि अगर ये टेली, ये जो हमारे बैलून्स हैं हवा में हैं, तो हवा जब चलती है दाएं से बाएं, आगे से पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण, किसी भी दिशा में चल रही, तो थोड़े ही दिनों में तो क्या होगा, बैलून सारे के सारे क्या हो जाएंगे, ये अपनी जगह से ड्रिफ्ट कर जाएंगे। तो ऐसा इनको अपनी जगह पे बनाए रखने के लिए क्या करना चाहिए पड़ेगा, तो अगर बैलून जो है, मान लीजिए बैलून नंबर वन और हवा चलती, बैलून नंबर वन अपनी जगह से ड्रिफ्ट होकर कहाँ पहुंच जाता है, इस पोजीशन पे पहुंच जाता है। तो हमें केवल करना क्या है, stratosphere में अलग-अलग ऊंचाई पर अलग-अलग डायरेक्शंस में विंड बहती है। तो मान लीजिए ये बैलून अभी जो है मान लेते हैं 14 किलोमीटर की ऊंचाई पर उड़ रहा है, जबकि 12 किलोमीटर की ऊंचाई पर जो विंड बह, बह रही है वो इस डायरेक्शन में, और 14 किलोमीटर की ऊंचाई पर जो विंड बह रही है वो दूसरे डायरेक्शन में। ईस्ट डायरेक्शन में 14 किलोमीटर की ऊंचाई पर विंड बह रही है और वेस्ट डायरेक्शन में क्या है, 12 किलोमीटर की ऊंचाई पर बह रही है। तो हमें करना क्या है, बैलून को क्या करना है, उसकी थोड़ी सी गैस निकाल के उसको कहाँ पहुंचा देना है, नीचे के डायरेक्शन में। और जैसे ही नीचे वाली लेयर में पहुंचेगा बैलून शिफ्ट होकर फिर से अपनी ओरिजिनल पोजीशन में पहुंच जाएगा। तो यानी कि इसमें बैलून की हाइट को कम या ज़्यादा करके हम उनको अपनी पोजीशन पर बचा बनाए रख सकते हैं, उनको ड्रिफ्ट होने से बचा सकते हैं। ठीक है, तो ये Project Loon है। ठीक है, Project Loon की खास बातें फिर से हम बात कर लेते हैं। remote areas में ये Internet सिग्नल की सप्लाई के लिए Google के द्वारा बनाया गया प्रोजेक्ट है। अगले video में हम लोग बात करेंगे free basics versus Project Loon. Free basics जैसे कि मैंने पिछले video में आपको बताया था, फेसबुक का इनिशिएटिव है, जबकि Project Loon Google का इनिशिएटिव है। फ्री बेसिक्स के बारे में जो है बहुत सारी बातें कही गई, उसके लिए निगेटिव कमेंट हुए, और जबकि Project Loon का रिसेप्शन अपेक्षाकृत अक्षर अच्छा रहा। तो इन दोनों में क्या अंतर है, इनके बारे में हम लोग मिल बात करेंगे नेक्स्ट video में। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट video में, और नेक्स्ट video हमारा Project Loon versus free basics. Thank you.